यस, नमस्कार लिसनर्स, आज मैं निशांत कपूर एक बार फिर से एक बहुत ही शानदार सी वीडियो आपके सामने लेकर आया हूँ regarding your admit cards, regarding your minimum marks to qualify the examination और बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पर होने वाली हैं। लेकिन लेकिन उन सभी से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहले आपका एग्ज़ाम जो है सितंबर में है, जी हाँ, ट्वेंटियथ सितंबर के आसपास आपका एग्ज़ाम होने वाला है। एडमिट कार्ड उम्मीद रखिएगा कि पंद्रह, चौदह, पंद्रह सितंबर तक आपके पास आने चाहिए। इन दी वर्स्ट सिनेरियो चार पाँच दिन पहले आना चाहिए, थोड़ा सा पहले आ जाए तो और ज़्यादा अच्छी बात है, है ना। लेकिन अपने आप को हर तरीके से तैयार रखिएगा। और अगर मैं कहूँ कि सर क्या कितने मार्क्स पर हम क्वालिफाई होते हैं, देखिए क्वालिफाई होना depending upon different subjects cut off, लेकिन आपको मिनिमम मार्क्स कितने चाहिए होते हैं, आपको चाहिए होते हैं forty percent marks to qualify the examination. मैं ये नहीं कह रहा कि आपको ugc net या jrf मिल जाएगा चालीस परसेंट नंबर पर ही, लेकिन आप जो है रेस में रहेंगे और चालीस परसेंट अगर आपके तीन सौ में से, यानी कि तीन सौ एग्जाम का पेपर होता है तीन सौ मार्क्स का, तो अगर उसमें आपके एक सौ बीस नंबर आते हैं तो you are still in the race, right. उसके बाद आपके सब्जेक्ट, डिफरेंट सब्जेक्ट्स की कट ऑफ के ऊपर डिपेंड करता है आपका नेट या jrf। तो पहला फोकस होना चाहिए कि चालीस परसेंट क्वेश्चन तो ठीक होने ही चाहिए, यानी कि तीन सौ में से आपके एक सौ बीस नंबर तो आने ही चाहिए, राइट। तो ये थी एक छोटी सी वीडियो जहां पर आपको जो है मैंने बताया कि एडमिट कार्ड और आपका मिनिमम एलिजिबिलिटी जो है एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए। आगे की जितनी भी जानकारी होगी, कब आएगा एडमिट कार्ड, कब आएगा रिजल्ट, कब आएंगी सारी की सारी चीज़ें, वो भी विद द टाइम जो है मैं आपको बताता रहूँगा। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you so very much, all the best.